तो कबीर साहेब की जै, संत समाज की जै उपकारिन में उपकार गुरू उपकारिन में उपकार गुरू दानिन में गुरू दान रख्चक में रख्चक गुरू गुरू समय और नयान गुरू समय और नयान परम्पुज गुरू देव जी वंदनी संत समाज भक्त प्रेमी सज्जनों या मताओं सहिब जी के आग्या हुई है आग्या पालनार्थ आप सब के बीच एक भजन प्रस्तूत है बिना सद आचरन धारे नकथने काम आती है ये तन मन इंद्रिया चंचल सदानर को नचाती है बिना सद आचरन धारे नकथने काम आती है बिना सद आचरन धारे नकथने काम आती है स्ववश तन मन वचन करेना नहीं कुछ साग मूली है स्ववश तन मन वचन करेना नहीं कुछ साग मूली है नहीं कुछ साग मूली है अधमताय अपने मन की ये सदा भव में पचाती है बिना सद आचरन धारे नकथने काम आती है स्वभाविक दूसरों के दोश को मन देख तानिश दिन हजारों भूल जो अपनी नहीं वे त्रिष्टी आती है बिना सद आचरन धारे नकथने काम आती है बड़ा बनना गुरू बनना सरल वीद्वान भी बनना बड़ा बनना गुरू बनना सरल वी द्वान भी बनना मगर मन की कुछाले जो मगर मन की कुछाले जो न जल्दी जीत जाती है बिना सद आचरन धारे न कथने काम आती है बिना निश्य लगन उत्साह स्रद्धा भाव के आए बिना निश्य लगन उत्साह स्रद्धा भाव के आए स्रद्धा भाव के आए ये साधन हीन साधक को विशय भव में गिराती है बिना सद आचरन धारे न कथने काम आती है यदी सुख चाहते अविचल तो निज तन मन वचन वशकर यदी सुख चाहते अविचल तो निज तन मन वचन वशकर लखे यभी लाश निज दुर गुण तभी मन शांति आती है लखे यभी लाश निज दुर गुण तभी मन शांति आती है बिना सद आचरन धारे न कथने काम आती है ये तन मन इंद्रियां चन्चल सदानर को नचाती है बिना सद आचरन धारे नकथने काम आती है बोलिये सद्ग्रू कबीर साहिब कीजै